सूजी के रसीली और दानेदार हलवा बना के तैयार करेंगे, वो भी मिनटों में। बहुत ही कम समय में सूजी का हलवा बन के तैयार होता है और बहुत ही रसीली और दानेदार। सही माप से बनाएंगे तो रसीली हमारे सूजी के हलवा बन के तैयार होंगे। तो चलिए इसे बना लेते हैं। नमस्ते दोस्तों, banao machao में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सूजी का परफेक्ट हलवा बनाने के लिए किसी कटोरी कप का माप कर ले जिससे परफेक्ट हलवा बन सके। तो हमने कटोरी का माप किया, एक कटोरी सूजी और आधी कटोरी हमने देसी घी लिया है और थोड़े से हमने ड्राई फ्रूट लिए हैं। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पहले तो हम कढ़ाई को रख देते हैं गैस पे ताकि वो गर्म हो जाए और जो हमने घी लिया उसे हम इसमें डाल देते हैं। घी हमारा हल्का गर्म हो जाना चाहिए। इसमें हम ड्राई फ्रूट को डाल के भून लेंगे। बहुत ही जल्दी सूजी का हलवा बन के तैयार होता है। ड्राई फ्रूट को भूनते समय गैस का फ्लेम जो है मीडियम रखेंगे, नहीं तो क्या होगा ड्राई फ्रूट जल जाएंगे और अच्छे से सीख नहीं पाएंगे। तो इन्हें हमें क्रिस्पी होने तक भून लेना है। ड्राई फ्रूट बहुत जल्दी भून भी जाते हैं। और देखिए ड्राई फ्रूट हमारा बिल्कुल अच्छे से भुन गया है। देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो चलिए अब इसे हम निकाल लेते हैं। सारे ड्राई फ्रूट को हमने निकाल लिया और इसे ठंडा करके इसे कट कर लेंगे छोटे-छोटे पीसेस में। और इसी घी में हम सूजी को डाल देते हैं और इसे हल्का गुलाबी होने तक हम सूजी को भून लेंगे। सूजी को छोड़ना नहीं है, कंटिन्यू इसे चलाते रहेंगे। अगर आप छोड़ देंगे तो कढ़ाई के तले में लग जाएंगे तो इनका कलर चेंज हो जाएगा। इक्वल हम इन्हें चलाते रहेंगे ताकि कलर भी इक्वल आए और जले नहीं। इसे हमें कंटिन्यू चलाते रहना है। बहुत ही जल्दी ये सूजी भुन जाएगी, तो बस इसे हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे। एक मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा टाइम, हमारी सूजी भुन के तैयार हो जाएगी। हल्का गुलाबी होने तक हम सूजी को भून लेंगे। तो देखिए हमने सूजी को भून के तैयार कर लिया है, इसका कलर चेंज हो गया, देख सकते हैं। इसी तरह का चाहिए हलवा बनाने के लिए सूजी। सूजी हमारी बिल्कुल अच्छे से भुन चुकी है। अब इसमें हम डालेंगे पानी। पानी डालने के लिए जिस कटोरी से हमने एक कटोरी सूजी लिया था उसी कटोरी से ढाई कटोरी हम पानी डालेंगे। परफेक्ट माप है। इस तरीके से आप बनाओगे तो आपका भी सूजी का हलवा खुला खुला बिल्कुल दानेदार रसीला बन के तैयार होगा। ढाई कटोरी पानी डाल के हम इसे चला देते हैं ताकि मिक्स हो जाए, इसमें कोई सूजी के गांठ ना पड़े। और पानी डालते समय जो गैस का फ्लेम है बिल्कुल स्लो कर देंगे, नहीं तो पानी डालेंगे तो पूरा किचन गंदा हो जाएगा क्योंकि सूजी में बहुत ज़्यादा उफान आएगा। और इसे हम चला लेंगे और इसे चलाते हुए हमने पका लिया। सूजी हमारी पक गई है। जो हमने ड्राई फ्रूट भून के रखा था उसे हमने छोटे-छोटे पीस में कट कर लिया, उसे इसमें डाल देते हैं। फ्लेवर के लिए हम इसमें इलायची का पाउडर डालेंगे, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। इन सबको डाल के अच्छे से मिलाते हैं। सूजी हमारी बिल्कुल अच्छे से पक गई है। अब इसमें हम चीनी डालेंगे। चीनी डालेंगे कितना ये भी मैं आपको बताते रही हूँ। तो जिस कप से हम सूजी लेंगे उसका हम थर्ड कप चीनी डालेंगे। और जैसे कि कम ज़्यादा मीठा जो लोग खाते हैं तो कम ज़्यादा थोड़ा कर सकते हैं, लेकिन परफेक्ट माप सही है। इस तरह से जब बनाएंगे तो हलवा बहुत अच्छा बन के तैयार होगा।
चीनी को डाल के अच्छे से हम इसे पका लेंगे ताकि चीनी हमारी बिल्कुल अच्छे से पक जाए। और ये देखिए चीनी हमारी बिल्कुल अच्छे से हलवे में पक गई, हलवे में बिल्कुल अच्छे से चीनी जो है घुल मिल गया है। देख सकते हैं कितना अच्छा हलवा हमारा बनके तैयार हुआ। ये देखिए बिल्कुल रसीला हमारा हलवा बनके तैयार हुआ है। तो चलिए अभी हम गैस को बंद कर देते हैं और हलवा को सर्व करते हैं। इस तरह का हमने एक प्लेट लिया है, इसी में हम अपने हलवे को सर्व करेंगे। और देखिए कितना अच्छा हलवा बन के तैयार हुआ है, आपको देखने से ही पता चल रहा होगा कि कितना अच्छा हलवा बन के तैयार हुआ है। सारे हलवों को हमने इसमें डाल दिया, थोड़े से ऊपर से बादाम काजू से इसे सर्व कर दे रहे हैं, तो इससे दिखने में अच्छा लगेगा। ये देखिए हमने बादाम और काजू में से थोड़े थोड़े निकाल के रख लिए थे, लंबे लंबे पीस, और इसे हम इस तरह से सर्व कर देंगे। हलवा हमारा बन के तैयार है, बिल्कुल टेस्टी सा दानेदार सूजी का हलवा बन के तैयार है। हलवा बनाने में मात्र हमें दो मिनट लगे हैं। दो मिनट के अंदर हमने सूजी के हलवा बना के तैयार किए हैं। I hope कि आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।